हाई लियोज और वेलकम तो मैं चानल टारो विक तारा हिंदी और लियोज आज हम कर रहे हैं जोडियाक रीडिंग्स ये रीडिंग लिगो सन मून राइजिंग तीनों साइंस के लिए अप्लिकेबल होगी और अगर आप अपना मून और राइजिंग साइंग पता करना चाहत हैं तो डिस्क्रिप्शन में दियेगा लिंक को जरूँ चाहिजेगा विजट कीजेगा और अगर आप मेरे साथ पर्सनल रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मुझे आप इमेल करके अपना सेशन बुक कर सकते हैं तो लेट्स टार्ट टोडेश रीडिंग लियोज टारो से देखेंगे एनर्जी आपके लिए इस टाइम फ्रेम में क्या आ रहे हैं और और आकल से देखेंगे कि गाइडन्स क्या आ रहे हैं तो लियो आपका फर्स्ट कार्ड है टू और पेंटिकल्स पेज ओफ वन्स और सेवन ओफ वन्स आपका खुद का फायर साइन है और यहां पे तीन में से दो कार्ड फायर का फायर अलिमेंट के आये हैं तो काफी फिर्स एनरजी जैसे रहने वाली आपकी यह बॉटम ओफ डेक में आया है सेवन ओफ सोल्स तो सेवन नंबर आपके लिए प्रॉमेंट रह सकता है इस टाइम फ्रेम में ओठाई आप पलगी जानव में से बउस तरीके से आपको गाइड करने की कोशिश कर सकता है तो सेवन ओफ सोल्स आपकी एकूझ सटाइम थाए नरजी है इस टाइम मेंने जो बॉटम डेकी हैं ठीक है, तो आप हो सकता है, इस वक्त तो, you are not being true to yourself, one, ठीक है, ऐसा हो सकता है कि, means आपकी capability बहुत है, लेकिन आप शायद उतना work नहीं कर रहे हो, और राइट, ये एक message है, एक message ये भी है कि अगर आप बहुत जादा hard work कर रहे थे, बहुत जादा hard work कर रहे हो, जो कि two of pentacles से लग रहे है, कि दो चीजों में juggle कर रहे है, मतलब काम के बीच में घर, काम, काम, काम इतना सारा आ गया, तो अगर आप इस energy से resonate कर रहे हो, कि आप बहुत जादा busy हो, तो seven of swords के साथ आपको ये भी message है, कि थोड़ा सा smart work करो आप, थो page of wands, हमारे पास आया है यहाँ पर, page of wands की जो energy है, आप देखोगे, बहुत serious energy है, ठीक है, जैसे कोई inspection कर रहा है, कि क्या progress हुई है अभी तब, okay, pages के पास बहुत सारा experience भी होता है, experience है, बट अभी pages को commitment में कहीं कमी आती है, उनके अंदर commitment की थोड़ी सी कमी होती है, seriousness की कमी होती है pages के अंदर, तो आप इस energy में हो सकते हो, आपके आसपास आपको ऐसा feel होगा, कि आप कोई creativity का काम करना चाहते हो, कोई अपना passion related काम करना चाहते हो, क्योंकि आप जो mundane life है, उससे बहुत fed up हो जोके हो, आप चाहते हो कि आप कुछ ऐसा करो, जो आपको अच्छ हो रहे हो, ठीक है कि यार मैं नहीं चाहता, यह Monday 9 to 5, 9 to 5 मेरे से नहीं होता, मुझे कुछ ऐसा करना है, जससे मेरी soul खुश हो, कुछ creative element मेरी life में होना चाहिए, तो वो opportunity या वो idea भी कुछ लोग जैसे thought देते दिखाई दे रहे हैं आपे, लेकिन आपको बड़ा resistance दिखेग यह जो आपका, यह जो भी creativity के लिए आप, यह नई creativity आपके अंदर आ रही है, उसको बहुत ही resistance मिलेगा, और ऐसे लोगों से resistance मिलेगा, जिनसे आप expect नहीं कर रहे थे, ठीक है, आपने सोचा शायद example ले रहे हो, कि शायद मेरी family तो support करेगी, करेगी, या मेरे friends, या जिस त unexpected, unexpectedly आपको यह लग रहा है, कि इस बिल्कुल भी support नहीं मिलेगा, alright, तो यह जो भी situation है, मैं आपको कहूंगी, कि first of all, आप किस place पे हो, किस तरीके से सोच रहे हो चीजे, आपके parents या family किस तरीके से सोच रही है, तो आपको यह सब चीजे की ध्यान में देनी है, अगर कोई resistance आप इस idea के opposite, कोई resistance भी अगर आपको देखने को मिले, तो जरूरी नहीं है कि आपको respond ही करना है, ठीक है, आप देखो, observe करो, बाकी लोग क्या कह रहे हैं, क्योंकि मुझा ऐसे लग रहा है कि आप अपने idea को बहुत defend करने वाले हो, आप तर्क वितर्क में पढ़ने वाले ह there is some substance कि अगर मैं ये काम करना चाहता हूँ, या कुछ और सोच रहा हूँ, तो क्यों सोच रहा हूँ, लेकिन चीजे अगर बहुत ज़्यादा heated up हो जाएं, तो मैं कहूंगी थोड़ा सा retrieve करें, अगर मान लीजे घरवालों के साथ बहुत heated comments होगे, क्यार, आप कुछ कह रहे है, तो आप एक practical approach लगाओ उसमें, और अगर अभी बहुत ज़्यादा heated हो रहे हैं comments, तो थोड़ा सा withdraw कर लो, आपने तो चलो process करने के लिए अपने आपको time दिया, आपने सोचा, समझा, आपके parents, आपकी family को उनको भी process करने का time दोआ, ठीक है, don't expect you right away, they'll be very mellow, ठीक है, ज कि और अकल से क्या guidance आ रहे हैं आपके लिए, तो लिए उस आपका पहला message है, charity, prayers and contemplation, connect with heaven, ask and you shall receive, तो लिए यहाँ पर आपको यह बोला जा रहा है, मुझे लग रहे है कि थोड़ा सा meditation की energy आई है, contemplation जो है, meditation की energy है, ठीक है, यह angel charity है, prayers and contemplation, तो आपना थोड़ा से positive affirmations और meditation work पर ध्यान करने को आपको बोला जा रहा है, जिससे कि आपको clarity, जो भी आपका idea है, आपको future में क जा करना है, कि आप सही path पर जा रहे हो कि नहीं जा रहे हो, हम सबको confusion रहती है न, कि यार यह करना चाहिए, यह करना चाहिए, सही path क्या है, क्या सही path है, तो वो सही path की direction, उस सही path को आप identify कैसे करोगे, वो चीज आपको meditation से clarity मिलेगी उस चीज के लिए, ठीक है, तो angel, archangel charity आए हैं आपके लिए, Paul the Venetian, experiencing grace, share our gifts with grace, wave of inspiration and love are coming to you, यहाँ पे specifically मैंने जब creativity का message दिया, तो जिन लोग के साथ ये creativity का message resonate हुआ है, उनके लिए बहुत बड़ी blessing है, क्योंकि जो Paul the Venetian, he was an artist, ठीक है, तो जो भी लोग अपनी creative art के लिए काम कर रहे हैं, मतलब वो चाहते हैं कि अपनी creative arts को explore करें, उनके अंदर क्या creativity है, ये का अड़ाना बहुत बड़ी blessing है उनके लिए, ठीक है, तो जो भी creative काम करना चाहते हो, let's say आप artist, painting करना चाहते हो, आप portrait लिखना चाहते हो, आप jewelry making करना चाहते हो, आप let's say interior designing करना चाहते हो, आप candle designing करना चाहते हो, किसी भी तरीके की creativity, creativity, उसके लिए Paul the Venetian का आना बहुत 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 आपके लिए एक lucky sign है, ठीक है, तो आप अगर अभी भी doubt में थे, तो explore करना शुरू करो, और Paul the Venetian, he is a light worker, ठीक है, light worker है ये, और इनको आप prayers मोल सकते हो, याँ पे आपके लिए prayer and contemplation आया ह ही है, तो आप Paul the Venetian, Paul को आप guidance मांगे, कि आपकी जो भी एक creativity है, आपके जो भी एक gifts है, creative gifts, इनको आपको समझने में और इनको एक gracefully, gracefully एक shape में लाने में आपकी help करें. और लेडी नादा, heart awakening, awaken to acceptance and divine love, give and receive in balance, ठीक है, receive भी और giving भी बार दोनो balance होना चाहिए, लेडी नादा का यही message है, and specifically मुझे ऐसा लग रहे है, जो भी creativity वाला, creative आपका element है ना, आपका, आपकी जो भी creativity है, वो आपके heart chakra को open करने में भी help करेंगी, heart awakening है क्योंकि, और Paul the Venetian and Lady Nanda, दोनों के heart में आप देखो हैं यहाँ पे rose flower बने हुए है, और यहाँ पे भी roses आए, तो हो सकता है इस time frame में rose, जो rose essential oil होता है, rose flower होता है ना, इसकी आप मानोगे नी, vibrations बहुत हाई होती है, बहुत हाई vibration होती है, तो अपने आसपास आप rose का flower, अगर आपके घर में पौधा है, गार्डन है, तो आप rose का flower अपने पास रखे हैं, उसको भी prayer बोल सकते हैं, तो mother nature ही है, रोस भी, तो mother rose को भी आप prayers बोल सकते हो, and specifically heart chakra, जैसे ही creativity आपकी heart chakra को open करने में आपकी help करेगी, बहुत सारे लिए उसके साथ है message resonate होगा, क्योंकि य for sure, surety है इसमें दो, ठीक है, बहुत ही light reading लगी मुझे न, बहुत ही एक्तम sweet सी, चलो, तो ये कुछ messages ते Leo's आपके लिए, I hope इन messages से आपको कुछ ना कुछ help और guidance जरूर मिली हो, और अगर आपको ये reading पसंद आई है, तो इस reading को जरूर like करें, और अगर future में ऐसा content देखना कुछ ना कुछ helper guidance जरूर मिले, और अगर मेरे साथ आप personal reading book करना चाहते हैं, तो मुझे आप email करके अपना session book कर सकते हैं, मैंने अपनी email address tarowittara777 at the rate gmail.com mention किया है description में, okay, so that is all for today guys, हम आपको मिलेंगे आपकी next reading में, meanwhile take care and bye bye